रादे रादे श्री हर्दास और आज की है बेहत सुन्दर लीला जिसे में बहुत जल्दी से आप सबको मतलब डायरेक्ट कोई बात ना करते हुए डायरेक्ट सबसे पहले लीला बता देती हूँ और एक और चीज सबी भक्तों के जो भी ओर्डर्स थे वो जा चुके हैं सिर् पांच छे भक्त रह गए हैं जिनके शंक थे तो आप बिल्कुल परिशान ना हूँ आपको भी 14 तारिक के बाद वो डिलिवर मतलब डिस्पैच कर दिये जाएंगे ठीक है अब हम आगे की बात करते हैं आज की लीला बताने से पहले मैं आपको ये बता दू कि दो दिन से ल साला आ रहे हैं मतलब विहारी जी आ रहे हैं लेकिन जब भी सेवी का जाती है तो घर वो पट जो है बंद मिल रहे हैं उसको दर्शन नहीं हो रहे हैं कल की लीला में भी और आज भी वो मंदिर जाती है तो आज भी उसको मंदिर में प्रभू नहीं मिले हैं तो वो उनको ढ मिनाच़क को टारही है को कुछ खेट है कि जंगल कहते हैं उल्य खैट के आज पास आप लेघ्र माप मजलत में लुए और भी तो आप देखा एंक आप तो जिसको पुराने नहीं है सकता है यह कह सकते हैं यह कहते हो पहले के पुराने सब्सक्नाश्य जैसा है और यह को यह प अभी जो है गुटनों से थोड़े नीचे नीचे तक ही है ऐसी जो है वहां के पुरुषों ने धोती पहन रखी है जो खेतों में काम कर रहे हैं और जो महला हैं उन्होंने भी साड़ी पहनी हुई है लेकिन उनकी जो साड़ी उन्होंने पहनी है वो भी बहुत नीचे तक नह तो वह सुचती है कि लावि इस खेतों में ही मैं जाती हूं दूर से देख रही है लेकिन उसको सब सपस्ट दिख रहा है वह जाती है और कि spoiler कौन Joyce लाला देखा है जस्वन्त को देखा है तो वो बोले लाली ना कोई जस्वन्त तो रह तो ना है वो बहुत मलूक है बाकि लंबे लंबे बारें बाकि लंबी लंबी बड़ी आंक है तो मेरो जस्वन्त हो नहीं पर तो वो बोलो कि ना लाली जस्वन्त तो ना है लेकिन बहुत बोले कि आप बहुत बहां अंहोंने एक्सवत बहुत हुए अब नहीं क्या होता है वो जो बैल होते ले पहल कि उसमें दबाते हैं तो वह एक वोड वड बोला उदो याद नहीं है तो बोला कि सबकी दम कर रख है मतलब परिशान कर रख है पूरे गावं वाले को वह नंद बाबा को छोड़ा वाई तो बस पूछाओ मत खुड़ दम प और यह बोलते हुए सेविका सुनते हो सेविका को लेकिन यह बात अच्छी नहीं लग रही है और वह कहती है कि उसकी और भी सखी है तो उसको यह चीज भी अच्छी नहीं लग अच्छा तुम बस मुझे बताओ कि बुक कहां मिलेगों मैं कहां जाओं बाइद देख वेकूं तो बोलो होगो कहां यहीं होगो अपने दोस्तन के संग मां होगो बंसीवट पे महीं कचू न कचू कर रहो होगो जाए के देख लाए ढूंड लाए मिल जाये तो सेविका अब लगा हो अइसा ही तो लगा हो और बीच न कि चोल में यह और दएकर रोल के ल सब्काहर भाक़ दो मुए będzie मो Tony भुए और कमर में कंदौनिय द्होती उसने भी पहनी हुई और मतलब लग नहीं रहा कि वह मौसम जो है गरमिएयों का instruct हो रहा है क्योंकि सवेका-स्वएंय। भी बहुत नॉर्मल वस्तरों में देख रही है। लेकिन वो देख तो रहे हैं कि वह जस्वंत से कुछ मिल नूरे के लिए ли Тут 59 इसकी दुद से बड़ गई लंबाई थोड़ी से बढ़ी हुई है और उसने भी गंचा बांदा हुआ है माथे पे जिसे यहाँ पे इधर सबने गोल टका लगाया हुआ है और हाटों भी उसके कंगन ही है कंगन गोल गोल वाली इस तरही के awy से और हाथ में एक डंढ भी है जैसे ग्वालों के पास होताह है एसा थे इसका देख करना मंत्रमुघ्दों रही है और वो अपने आपको भी स्वेम को भी ब्रज भाशा में ही बात करते हुए देख रही है और वो देख रही है कि जाने मोय तो बतायो ना है और देख मंदिर में उझे मिलो ना है और भूल गई है अचानक से कि वो कहां पर है लेकिन वो कह रही है कि इसने मुझे बताय अभी नहीं और यहां पर द्वापर यूग में शायद मैं आ गई हूँ क्योंकि यहां तो बहुती अलग-अलग वेश भूशा दिख रही है सेवी का अपने मन में इस बात को गड़ रही है तब ही वो देखती है कि वो कहती है कनिया कनिया तब ही वो कनिया नाम का मन से वो कहां जा रही है काय थे मठी मैं या में चितो बता तो वो क्के रही है तो एका करना अब मोज जान दे मेरो बहुत सारस्य richter और नहीं हाट खेली मत करται कितनों काम पडए हो मेरो और बीच में तू रोख ले और सब्सक्राइब नदेकर तो बोल रहां कर लिए कर लिए ओंगी बाई तो वह कहता है कनिया कहता अच्छा तो बते कब तक खवागी बोले जब तक वो और में हम रिंगे हम में प्यार बनो रहे हो तो वोली मोते ब्या कर ले तो तु बस रिंद है यह काम है बस यह कर और वह भावी कहके उसको छेड़ रहा है वह जो कनिया नाम का है असेवी का इस चीज को देख रही है लेकिन वह उनकी आखो पर इतने मंत्रमुग्द है कि उसको समझी ने आ रहा और हो कह रही है हे भगवान कनिया जो यह छेड़ता है लोग जो है कलियूग में अब उस बात को सोच रहे हो कि हमारे उदर तो छेड़ने को कितना बुरा माना जाता है जबकि यह तो हसी ठटोली है और हसी ठटोली को लोग जो है छेड़ना बोलते हैं और सब कहते कि कनिया तो ऐसे छेड़ता था लेकिन यहां तो छेड़ने का मतलब हस्यस्पत करना है मतलब सामने वाले को आनंद देना है उसको मतलब मतलब बहुत हसी और आनंद की लीला है यह तो और कलियूग में लोग कहते कि तुम्हार कनीया तो छेडता था, ये कैसा है, तभी वो देखता है कि अब उससे छोटी लड़किया जो है, वो भी आ रहे हैं, तो कनीया उनको भी रोपता है, अरी कहां जा रही है, सखी, तो बोली कहां जा रही हूं, अब तू कचु कहें, मत नहीं तुम्हें अपनी अमा ती कह हम तो सिर्फ जेई पूछ रहें ना कि तैने कहा बनाओ है वो लग कच्छू ना बनाया मैंने जा रही हूं मैं बहुत सारों काम पड़ो मेरो वह इस तरीके से कनहिया जो है सब को छेड़ रहा है सेवी का यह सब देख रही है बीच में उनके जो सखा है वो भी आ रहे है आप ही के पास रहना है मुझे तो इसी युग में रहना है कितना सुन्दर है यह सब मुझे यहां रहना है वो यही विचार कर रही है तब ही कनहिया उसके सामने चला जाता है वो आंक जैसे ही खोलती है तो काना जी सामने होते हैं सेवी का डर जाती है वो कहती है कि कनहिया म मंन नहीं लग रहो मांठिया तो वो alak かा है गोवा तुह मेरी बिल्कुल परवाद नहीं है तुझे मेरी बिल्कुल याद नहीं आती तो तभी उन में से एक मित्र हैं मतलब aura ji अभी बात कर रहे हैं तो वो कहती है कि मतलब तैने मेरो ध्यान नहीं दियो तू बिल्कुल ध्यान नहीं देता ऐसे चला आता है यह भी नहीं सोचता है कि मैं आऊंगी मुझे कितना प्यार है तुछ से तो उधर यह जो मित्र है तो यह बोलकर सेविका रोने लगती है तो जो एक छोटा सा उसमें से एक उसका मित रहे है शाइद वह छोटा सार वह तुद्ली भाशा में बात कर रहा है और वह कहते हैं ता है जो थकी तो यह तो रो रही है तौ बोला कि नहीं जेना मतलब मुझे हमेशा ही ऐसे रुगतों मुझे समझ नहीं आ रहा है तो तभी कनिया कहते हैं ज्यान से सुन उसकी बात तो बहुत दुख देता एक प्यार करता है तो वह चोटा सा फिर तुतला के बोलता है अला पतो है तब हम पित कर दो नहीं हो कि मुझे नहीं समझ में आए तो कनेया फिर इशारा करता है कि ध्यान से सुन वह क्या आए बोला हमने अपने संगई रखो है ऐसी बोलतो है तो वो कहने लगा कि दुबाला वो अच्छा मतला बोला कि तुझे इसने पकड़ लिया है का नहीं या ने ये तुझे कभी नहीं छोड़ेगा वो तुटली भाशा में फिर बोलता है तो माखन तुराते थे तो महां पे सब आ बोलते हुए तो वो समझ जाती है सेविका कि यह कह रहा है कि कनेया जब किसी को एक बार पकड़ लेता है तो वो कभी किसी को छोड़ता नहीं है जब हम माखन चुराते थे तो उस वक्त भी हमारे साथ पिट जाया करता था लेकिन हमको छोड़कर भागता नहीं था तो तु मतलब अपकाना जी शब्द में संबोधित कर रहे हूं तब ही वो कहते हैं कि हां बाकी सब ठीक है अब तु चल तेरी मैया ने तेरी काई कपड़े बना के रखे तो तभी कनिया जो है तो उसका एक जो सखा है वो केता है मैया कुंसी मैया ये शोधा मैया तो बोले हां कल युक बताना जायता है कि अगर मैया की तरह है तो बताव करदे तूंे कभी ये शोधा मैया को देखा है तो सेवी का कहती है नहीं मैंने उनसे कभी बात नहीं की तो बोली लेकिन क्या ये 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 शोदा मैया की तरफ प्यार करती है लाला को मतलब कनिया को तो कनिया कहता करती तो है तो भी कनिया जो है रोते हुए थोड़ा परिशान होते हुए बोलने लगता है मैं ना ज क्या हुआ लाला बता दिव्यान ने तुझे कुछ कहा क्या कोई बात है क्या बोला कि नहीं वो मुझे प्यार नहीं करती है अपने बेटे से प्यार करती है तो वो कहने देख लाला तू बार बार एकी बात कहता है अब बेटे को कैसे छोड़ देगी बोले अब तो सब बड़ तो कायेगो मैं उतो मैया दे तू, खुद को बच्चा इतो नहीं देगो, जितो मैं कर तू मैया का जे, तो वो बुली हाँ मैं जानती तो हूँ, पर तू ये बात मत कर, गुसा मत हो, तू न अब चल, तो बुले मैं अभी न जा रहो, मैं नाराज हूं मैया ते, और ये बात मैया निम्मोडाटो है ना, तो सब कहने लगे हमें भी मिलवाई गां मैया से, तो छोटा ओव ला किता है हां मैंने देखी वो लेंगा पेर के आती ना, कनया對不對 मिल है के मेरो लाला है ना, वो ही हैई, वो ही है, तो तब ये लेकिन, अब कनया जो है, इस बात को टाल देता है सेविगाorted कहते हैं चल तो में तुझी सुन्दर सी लीला थी तो हम आपको बता दूँ को सुएम इतना ज्यान प्राफ्त हो पता हूं उसी नहीं मन में भाव दिया था कि मैं या मतलब घर के लिए या घर कुछ करेंगे तो मैंने कल और परसों मैंने उसको यही बोल दिया कि तु खुद देख ले मुझे नहीं पता है मेरे दिमाग में मत डाल मेरे को टेंक्शन हो जाती है मैं कहां जाओंगी कैसे करू जाती लेकिन आज ही उसी का कार्य कंप्लीट करना है मुझे तो वो काम कंप्लीट करूँगी और जल्द ही मैं उसके पास वहां भी पहुँच जाओंगी, मुझे पता है कि जहां जहां वो भागेगा, मैं वहां भागी चली जाओंगी और ये सब उसकी लिलाओं के पीछे कितना बड़ा गून रहसे है ये मैं नहीं जानती, ये वही जानता है उसका ये मानना कि क्या, मैं कुछ भी नहीं जानती मैं कैसे आप सब को बताओं तो ये सब उसकी लिलाओं हैं और बहुत इन लिलाओं के पीछे है उन्होंने एक रहसे भी बताया इस लिला में कि बहुत सारे लोग माया दिखा कर आपको दूर करने की भी चेस्टा करते हैं प्रभू से तो वो चीज भी नहीं होनी चाहिए बची बात जीवन की, कि इस जीवन में घर, गाड़ी क्या प्रभू को जो आपको देना होगा वो आपको धीरे-धीरे मिल जाएगा और प्रभू की कृपा से ही मिलेगा और प्रभू जब चाहेंगे तब होगा ये सत्य है, तो प्रभू को क्या करना है वो मैं नहीं जानती और ये सत्य है कि वो सब स्वेम प्रभू करेंगे किस के द्वारा करेंगे, ये तो मैं नहीं जानती सब प्रभु के हातों में हैं और अब लाला तो रूठा था तो आज तो मैंने मना लिया है अभी और वो मंदिर पहुंच भी जाएगा तो ये प्यारी सी सुंदर सी आज की लिला थी तो बहुत सुंदर लिला तो खुब सारा प्रेम आप सब के लिए राधे राधे श्री दस